हर साल की तरह इस साल भी वार्षी का मरदात्ता यात्रा अधिकारिक तोर पर एक जुलाई से सुरू होने जा रही है वहीं अनंतनाग और गांदर्बाज जिले में होकर गुजरने वाली इस तीर यात्रा को लेकर लगभग सवी तैयारियां पूरी कर ली गई है जबकि इस संबंद में रईस्टेशन भी शुरू कर देगा है आप भी देखिये मारी या रिपोर्ट सुरच्छा एजन्सी की ओर से एहम बैठकों का सिल्सला सुरू हो गया है जबकि सबसे एहम बैठक दो दिन पहले स्री नगर में हुई थी भी बैठक में घ्रह सचीब खुपियाग प्रमुक पुलिस तमुक और महत्वपूर्ट सुरच्छा अधिकारी सामेल हुए है जबकि विविन सुरच्छा बलों के सभी वरिस अधिकारियों ने घ्रह सचीब को अपनी अपनी तयारियों की जानकरी दी है मीडिया से बात करते हुए सीमा सस्त्रबुल के उप महानिरचक एच बीके सिंग ने सुच्छा की जानकरी देते हुए कहा है कि हम हर बार की तरह आने सुच्छा अधिकारियों के लिए अनुभवी विवाओं का चैन किया है जिनने तीर्थ यात्रों के साथ कैसा विवार करना चाहिए और तीर्थ यात्रा के दोरान आम लोगों के साथ कैसा विवार करना चाहिए यह सिखाया गया है ताकि वे अपना कर्तब निवा सके है उन्होंने आगे कहा कि हमारे युवार रोड ओपनिंग पार्टी का हिस्सा बनते रहेंगे और युवाओं को कुछ महतरपुट विशिस दिसा निर्देश भी दिये गए हैं उन्होंने कहा कि हाला कि यात्रा सुरू होने में अभी समय है गांदरबाल जिले के प्रवेश बिंदू यानी नाग बुल्फ में पहले ही सुच्छा करी कर दी गई है लेकिन दुस्मन की किसी भी हरकत को समय रहते समझा जाएगा और उनसे पूरी तरह निप्टा जाएगा जम्मु कस्मिर से फिर दोस एहमत की रिपोर्ट यात्रा भी सफल रहे है यात्री यात्रियों को भी कोई भी दिक्र ना आए कोई इंकणविनेंस ना आए और पॉब्लिक को भी इसकी इंकणविनेंस ना आए जैसे गारी बहुत बार रोकना पड़ता है इसकी स्पेशली हम इनकी अलग ट्रेनिंग और चला जाते हैं ब्रीफिंग की जाती है इस बार इनसे ये ट्रेनिंग है कि लड़के जो डेडिकेटेड है जो लड़का जो वहाँ फिजिकली एक्टिब है जो दिन भर वहाँ सरक में हो यह कहीं भी जगा पे जो फोज में जो इसकी ज़रूरी है तो वह सब लगे कुछ उनके उनको स्पेशल ट्रेनिंग किया जाता है उनको पब्लिक के साथ कैसे बीएवीयर करना है जो लोगों के के लिए अलग से पुरे तयारी है गौर्मेंट की तरब से भी और सिक्यूर्टी की फोर्सेज की तरब से भी पुरा इसके लिए समता और यह सक्षम है हम भी बाकी फोर्सेज की साथ हम भी मिलके काम करेंगे जैसे पहले भी किया है और सस्त्र शिमाबल इसके लिए पुरा सक् कि मैं